Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ दिल्ली की फेमस खट्टी मीठी चटपटी राज कचौड़ी की चाट की रेसिपी। इसे कचौरियों का राजा भी कहा जाता है। इसमें खस्ता कचौरी बनाई जाती, उसके बाद उसमें स्टफिंग की जाती। तो कचौरी को ज़्यादा देर तक खस्ता रखने के सारे राज मैं आज आपको बताऊंगी। तो आज की ये रेसिपी बहुत ज़्यादा सुपर टेस्टी, सुपर हेल्दी होने वाली है। तो चलिए आज की सुपर टेस्टी चटपटी चाट की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हम एक बड़ा बाउल लेंगे, उसमें हम डालेंगे एक कटोरी मैदा। मैदा ऐड करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे आधा कप सूजी। सूजी बारीक वाली ही होनी चाहिए। तो दोनों चीज़ ऐड कर लिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बेकिंग सोडा। इससे हमारी कचौरी फूली फूली बनेगी। उसके बाद टेस्ट अनुसार नमक ऐड करेंगे। तो इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे घी। घी हम यहाँ पे दो से तीन चम्मच ऐड करेंगे, जिससे हमारी कचौरी ज़्यादा ही क्रिस्पी और करारी बनकर रेडी होंगी। आप ध्यान रहे यहाँ पे रिफाइन ऑयल का यूज़ मत कीजिएगा, घी से ही ज़्यादा कचौड़ी खस्ता होती। तो घी ऐड करने के बाद इसे हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
जब
सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। हम इसमें थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में पानी डाल करके एक सख्त डो तैयार करेंगे। डो हमारा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, सख्त डो रहेगा तभी हमारी कचौरियाँ फूली फूली बनेंगी। तो डो हमारा जैसे ही रेडी हो जाएगा, इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे, जिससे जो सूजी हमने मिक्स की है वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी। तो लगभग 20 मिनट हो गया है और हमारा डो भी अच्छे से रेस्ट कर ले। इसे हम थोड़ा और चिकना कर लेंगे, जिससे थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो डो को चिकना करने के बाद इसकी हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे। जैसे नॉर्मल पूड़ी या पराठे के लिए लोइयाँ बनाते हैं, वैसे ही लोइयाँ थोड़ी बड़े साइज़ की हम बनाएंगे। तो सारी लोइयाँ एक ही तरह बना करके उसे हम चिकना कर लेंगे। अब यहाँ पे हमारी सारी लोइयाँ बनकर रेडी हो गई हैं। लोइयाँ जितनी चिकनी रहेंगी उतनी हमें पूड़ी बेलने में आसानी होगी। तो अब हम यहाँ पे लेंगे थोड़ा सा सूखा हुआ मैदा और एक लोई के लेकर के मैदे में अच्छे से डस्ट करेंगे। उसके बाद हम नॉर्मल जैसे पूड़ी या पराठा बेलते हैं उसी साइज़ की हम पूड़ी बेल लेंगे। पूड़ी हमारी बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए, पूड़ी की साइज़ मीडियम ही होनी चाहिए और पूड़ी हमारी बीच से बीच में पतली नहीं होनी चाहिए, किनारों से पतली और बीच में थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए। तो अब हमारी पूड़ी बनकर तैयार हो गई। इसी साइज़ की हम सारी पूड़ियाँ बेलेंगे। तो यहाँ पे तेल हमने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। ध्यान रहे तेल हमारा हाई फ्लेम पे गर्म होना चाहिए। हम थोड़ा सा पोर्शन डाल करके तेल को चेक कर लेंगे कि तेल हमारा हाई फ्लेम पे गर्म है या नहीं। इन पूड़ियों को हमें हाई फ्लेम पर ही तलना है। तो बस अब हम यहाँ पे पूड़ियों को ऐड करेंगे। एक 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 या दो पूड़ियाँ जितने ही कढ़ाई में आएगी वैसे ही पूड़ियाँ हम यहाँ पे तलेंगे। पूड़ियों को डालेंगे, उसके बाद कलछुल की हेल्प से हम हल्का सा प्रेस करेंगे तो पूड़ियाँ अपने आप फुली फुली होंगी और हम उस, उसके ऊपर से तेल को डालेंगे जिससे हमारी पूड़ियाँ बहुत ज़्यादा देर तक खस्ता होकर रेडी होंगी। तो अब उन पूड़ियों को हम अच्छे से तल लेंगे जब तक पूड़ियाँ दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन कलर की ना आ जाएँ। तो जैसे ही पूड़ियाँ गोल्डन कलर की आने लगेंगे, फ्लेम हम यहाँ पे थोड़ा सा मीडियम कर देंगे जिससे हमारी खस्ती कचौड़ियाँ बनकर तैयार हों। तो आप देख सकते हैं कचौड़ी हमारी कितनी खस्ता है कि प्रेस करने के बावजूद भी हमारी कचौड़ी दब नहीं रही है। तो बस इसी स्टेज पे हम कचौड़ियों को निकाल लेंगे और इसी प्रोसेस से बाकी के बचे हुए भी कचौड़ियों को हम तल लेंगे। यहाँ पे अब हमारी सारी पूड़ियाँ बनकर रेडी हैं। चलिए हम इसकी अब स्टफिंग कर लेते हैं। स्टफिंग करने के लिए हम यहाँ पे लेंगे एक पूड़ी। आप देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी पूड़ी है और उसे हम सेंटर में जैसे फुल्की तोड़ते हैं वैसे ही तोड़ करके इसमें हम डालेंगे उबले हुए कटे हुए आलू, दो चम्मच उबले हुए चने, दो से तीन चम्मच दही जो इसकी लुकिंग को बहुत ही ज़्यादा बढ़ाएगा, और एक चम्मच मीठी चटनी। तो इन कचौरियों में आपको सारे फ्लेवर आज मिलने वाले हैं। उसके बाद हम डालेंगे तीखी चटनी। इसकी सजावट आप अपने अनुसार कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे, फिर से हम उन्हीं चीज़ों को रिपीट करेंगे। जो चीज़ें हमने पहले से डाली हैं उन्हीं चीज़ों को हम रिपीट करेंगे। तब तक हमें रिपीट करना जब तक कचौरी अच्छे से भर न जाए स्टफिंग से। तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। आप जैसे तीखा खाना पसंद करते हैं इस कचौरी में वैसे ही तीखापन आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। तो इन कचौरियों को हम बहुत ही ज़्यादा चटपटा स्पाइसी बना रहे हैं तो अपने हिसाब से हम इसकी स्टफिंग करेंगे। जो भी हमें पसंद है वो चीज़ें हम यहाँ पे ऐड करेंगे और जो नहीं पसंद उसे हम स्किप कर देंगे। तो उसके बाद हम लास्ट में डालेंगे नमकीन महीन वाली जो भुजिया होती है वो यहाँ पे हम इसे ऐड करेंगे, जो इसके लुक को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाएगा। और उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया। आप देख सकते हैं कितना ही ज़्यादा कलरफुल बनकर रेडी हो रहा है। फिर लास्ट में हम थोड़ी सी चटनी डालेंगे जिससे देखने में ये और भी ज़्यादा कलरफुल होगा। जितना ही देखने में अच्छा लग रहा है उतना ही ज़्यादा इसे खाने में मज़ा आएगा। तो लास्ट में हम इसके लुक को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए यहाँ पे हम डालेंगे कुछ अनार के दाने, जो खाने में भी इसका टेस्ट बढ़ा देंगे और देखने में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। तो लीजिए फ्रेंड, रेडी हमारा दिल्ली का फेमस चटपटी खट्टी मीठी राज कचौरी। इसे आप अगर किसी भी मेहमान के सामने अगर आप सर्व करेंगे तो सच में उसकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी और वो यकीन नहीं करेगा कि इस राज कचौरी को आपने घर पर बनाया है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटी, खट्टी मीठी, तीखा सारे फ्लेवर इस कचौरी में आपको मिलने मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.